साथियों प्रणाम, नमस्कार। उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा के विवादित मामले को लेकर जो माननीय इलाहाबाद हाई कोर्ट में लगातार सभी केसेस पे जो मामले पेंडिंग चल रहे हैं, सब पे कहीं ना कहीं आदमी प्रयास कर रहा है कि किसी पे सुनवाई हो जाए। देखिए बीच बीच में कुछ दिन डेट लगने में समय लग जाता है। जैसे कुछ लोगों का मैसेज आया हुआ था व्हाट्सएप पे कि सर डेट लगने में काफ़ी समय लग जा रहा है। तो मेरे प्रिय बंधुओं, मैं यही कहना चाहूँगा, देखिए जब हम नहीं प्रयास करते हैं तो काफ़ी लंबा समय लग जाता है, और जब हम प्रयास करते हैं तो तो भी सप्ताह लग जाते हैं, दो चार दिन लग जाते हैं, कभी-कभी तो तत्काल भी हो जाता है। लेकिन आदमी प्रयास अपने तरफ से पूरा करता है, ऐसा नहीं कि कभी हम लोग प्रयास नहीं करते हैं, ठीक है। और दो अपडेट है, और ये पहला अपडेट मैं डाल रहा हूँ क्योंकि कल सुनवाई है upper primary को लेकर। upper primary में कल 16 फरवरी 2023 case is listed in court number 32, bench ID पैंसठ नवासी एट सीरियल नंबर इकतीस बाईस। ये चीज़ें आप लोग देख रहे हैं, बिल्कुल आप लोगों के सामने पड़ा हुआ है। और जो जस्टिस हैं वो हैं विकास सर, ठीक है। तो विकास सर के कोर्ट में लग रहा है, और विकास बुढ़ावर सर की जो कोर्ट है ना, उसे थोड़ा नॉर्मल भी माना जाता है, अच्छी कोर्ट है। तो आदमी प्रयास भी कर रहा है कि अगर इसमें कोई फाइल टेकअप हो जाए, लेकिन हम लोगों के साथ कहीं ना कहीं सरकार ने तो छल किया ही है। जो देखिए, मैं बार बार खुल खुल के नहीं बोलना चाहता, लेकिन चीज़ें अब स्पष्ट होने लगी हैं कि यार बुरा लगता है। समझिए कि कोर्ट में जो चीज़ें मामले हम लोगों के पड़े हैं ना, वो बड़े नॉर्मल चीज़ें हैं। महीने खाड़ में सब निपटारा हो जाता है, बेवजह फिजूल में हम लोग छः महीने आठ महीने से परेशान हैं, और इस तरीके से तमाम केसेस पड़े हुए हैं। सिर्फ मेरा ही नहीं पड़ा है, मेरे तरह लाखों लोग पड़े हैं जिनकी फाइलें सबमिट हुई पड़ी हैं। बहुत सारे मैटर्स हैं, लेकिन उस पर सुनवाई नहीं हो रहा है। और ख़ास करके जो स्टूडेंट के मामले आ रहे हैं ना, उनको फंसा दिया जाता है। सरकार कुछ नहीं होता, सरकार कह देती है कि अरे भाई हम तो प्रयास कर, हम तो वैकेंसी दे रहे हैं भैया, कहाँ वैकेंसी दे रहे हो, कहाँ आप कोई भी चीज़ क्लियर करवा रहे हो, हर पेपर आपका लीक हो जाता है। कहीं ना कहीं समस्याएँ हम सबके साथ बनी हुई हैं, और ये मामला इतना जल्दी निपटारा हो जाता, कुछ भी कहने की ज़रूरत नहीं थी। लेकिन इस मामले को आज तक पेंडिंग रखा गया है हमारे आपके आँखों के सामने। आप लोग देख रहे हैं कि हमारा मामला पेंडिंग पड़ा हुआ है, और जानबूझ के डेट पे डेट मिलता है, डेट भी मिलता है तो गलती से डेट दे भी देते हैं तो इतना लंबा नंबर मिल जाता है, पता चलता है लिस्टेड केस है, लिस्टेड केस लंच बाद सुनने में फाइलें टेकअप नहीं होगी। ये चीज़ें मतलब एक नॉर्मल चीज़ें हो जाती हैं हम लोगों के साथ। तो कहीं ना कहीं चीज़ें बुरी लग रही हैं, अच्छा नहीं लग रहा है। भाई अगर आपको फैसला करना है फैसला करो, नहीं करना है तो आप मामले को आगे बढ़ाओ, हम आगे जाके देखेंगे। आप खारिज करो ना, हम डिवीज़न या जो भी होगा हम सुप्रीम कोर्ट तक जाएंगे। लेकिन मामले को इतना पेंडिंग में रखा गया है। लेकिन upper primary, जैसे कुछ लोग upper primary के लिए कमेंट कर रहे थे कि सर अपर upper primary का कोई अपडेट नहीं दे रहे हैं। भाई upper primary वाला कोई अपडेट था नहीं, इसलिए मैं दे नहीं रहा था, अभी है इसलिए दे रहा हूँ। तो प्लीज़ तीन क्वेश्चन के लिए आप लोगों को दोबारा रिपीट करा दूँ, तीन क्वेश्चन के लिए upper primary में मामले चल रहे हैं। तीनों क्वेश्चन पे अगर मामला बनता है तो जहाँ तक उम्मीद है ज़रूर एक आध नंबर पे कॉमन होगा, क्योंकि upper primary वाले पे ज़्यादा चांस है। तो upper primary में कहीं ना कहीं एक चांस दिख रहा है कि अगर नंबर इशू होते हैं तो इस पे नंबर बढ़ेंगे, ठीक है। तो थोड़ा सा आप लोग भी धैर्य बनाए रखें और upper primary को लेके जो भी मामला है, जो भी चीज़ें होंगी नेक्स्ट टाइम मैं आपको अपडेट करा दूंगा। प्रेजेंट अभी जो सूचना है अब तक के लिए धन्यवाद, आगे जो भी सूचना होगी बताएं।